Namaskar dosto, स्वागत है आपका Medical jankari में। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं दोस्तों, thand लगकर बुखार आने के क्या कारण हो सकते हैं, क्या इसमें और सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं। ज़्यादातर लोगों को लगता है अगर किसी को ठंड आ रहा है तो मलेरिया हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। लेकिन जो thand लगकर बुखार आना ज़्यादातर ये मलेरिया के सिम्टम्स ही देखे गए हैं, लेकिन ऐसा हर बार में नहीं होता है। आपने कई कई सुना भी होगा, डॉक्टर आपके टेस्ट वगैरह करवा लेते हैं, मलेरिया टाइफाइड वगैरह सब करवा लेते हैं, लेकिन उनमें कुछ भी नहीं निकलता है, सारे रिपोर्ट नॉर्मल होती है। तो ऐसा क्यों होता है, तो पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देने वाले हैं। क्या वो कारण है जिसकी वजह से आपको ठंड लगकर बुखार आता है और क्या इसमें और सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं और क्या आपको इसमें ट्रीटमेंट लेना चाहिए, जो आसान से उपाय आपको मैं बताने वाला हूं और मेडिसिन आपको बता दूंगा। आप वो मेडिसिन स्टोर से जाकर आराम से ले सकते हैं। हालांकि उसकी डोज जो होती है आप उनके बारे में एक बार उनसे फार्मासिस्ट से पूरी जानकारी के साथ इसका सेवन ज़रूर कर सकते हैं। तो बने रहे हमारे इस वीडियो के साथ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से Medical jankari को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें तो आपसे उसका कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो पाए। सामान्य तौर पर दोस्तों ठंड लगकर बुखार आना मलेरिया का ही सिम्टम्स होता है, लेकिन कई बार ये मौसम चेंज की वजह से भी देखने को मिल सकता है। इसके कुछ कारण देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि ठंडा गर्म पानी पी लेना या ठंडा गर्म मौसम हो जाना। रात रात को ज़्यादातर मौसम ठंडा रहता है या फिर सुबह को गर्म हो जाता है या फिर दिन भर गर्म रहता है, अचानक से ठंडा हो जाता है, तो तब भी ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है। ठंडा पानी से नहा लेना या बारिश वगैरह के पानी से नहा लेना या फिर कहीं पार्क वगैरह में नहा लेना कपड़े सहित, या फिर ऐसे भीग जाना, उसकी वजह से आपको ठंड लगकर बुखार वगैरह आना देखने को मिल सकता है। ज़्यादातर लोगों को यही होता है कि वो बारिश में भीग जाते हैं या फिर पार्क वगैरह में कपड़े सहित नहा लेते हैं, उनको वहाँ पर ठंड वगैरह ज़्यादा लग जाती है, जिसकी वजह से उनको नाइट में Fever वगैरह आना स्टार्ट हो जाता है। क्लाइमेट चेंज भी हो सकता है, जैसे मौसम चेंज वगैरह होना, ठंडा गर्म का मौसम आना, ज़्यादा गर्मी पड़ना, तब भी ये देखने को मिल सकता है, या फिर viral fever देखने को भी मिल सकता है। हालांकि ये मलेरिया के भी सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं, लेकिन आपको मलेरिया टेस्ट दोस्तों दो से तीन दिन के बाद ही यूज़ करना चाहिए। अगर आपका तीन दिन तक दवाई खाने के बाद आपको बुखार वगैरह ठीक नहीं हो रहा है तो। अगर आपको viral fever है दोस्तों तो आपको सबसे पहले अपना टेम्परेचर चेक करना चाहिए। इसमें आपको viral fever में लगभग हंड्रेड प्लस वन होना चाहिए, टू होता है तभी आपको viral fever माना जाता है। लेकिन अगर आपको नाइन्टी नाइन हंड्रेड है तो हंड्रेड से प्लस होने पे viral fever ही कहा जाएगा। तो इसमें एक सिम्टम्स और भी देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि आपको ठंड लगकर बुखार तो आ ही रहा है, लेकिन सर दर्द होना, मितली होना, बेचैनी होना, बॉडी पेन होना, हड्डियों का पूरा दर्द हो जाना, शरीर में पूरी दर्द वगैरह बराबर बने रहना, तो ये कुछ सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं अगर आपको viral fever है या फिर क्लाइमेक्स चेंज वगैरह की वजह से भी देखने को मिल सकते हैं। हालांकि मलेरिया का टेस्ट करने के बाद ही आपको मलेरिया का पता चल पाता है। मलेरिया का टेस्ट आपको इजीली हो जाता है, कहीं पर भी लैब में हज़ार से ग्यारह सौ रुपये का देखने को मिल सकता है। लेकिन आपको ये तभी करना चाहिए अगर आप कुछ दिन तक मेडिसिन ले सकते हैं तो कुछ दिन मेडिसिन लीजिए। अगर आपको नहीं आराम हो रहा है तो डॉक्टर से कंसल्ट करें या फिर आप लैब में जाके खुद मलेरिया का टेस्ट वगैरह भी करवा सकते हैं। ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो दोस्तों इसमें अगर आपको ऐसे Fever वगैरह आ रहा है तो ठंडा पानी वगैरह का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है, दवाइयाँ बराबर मात्रा में लेती रहनी है। इसमें आप टैबलेट वगैरह में क्या ले सकते हैं, सबसे पहले टैबलेट आपको निमोसेट लेना होता है, जिसमें निमोसलाइड प्लस पैरासीटामोल होता है। दिन में दो से तीन बार आप इसका सेवन कर सकते हैं, जिस हिसाब से आपका Fever वगैरह में हो रहा है। तो दूसरी जिसमें टैबलेट ले सकते हैं वो लैरिगो टैबलेट आती है, जो एक एंटी मलेरियल ड्रग्स है, आप उसका भी सेवन कर सकते हैं। आ, तीसरी जो इसमें आती है वो मल्टीविटामिन को आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए। हो सकता है आपको वीकनेस वगैरह लग रही है, कमजोरी वगैरह लग रही है, तो मल्टीविटामिन की वजह से वो ठीक देखने को हो सकता है। और चौथी जो टैबलेट आती है वो रेंटाडीन हो सकता है, एसिलोक हो सकता है, या कुछ भी आप ले सकते हैं एसिडिटी वगैरह के लिए। और साथ में अगर आपको जुकाम वगैरह भी हो रहा है तो पेडिसोलॉन वगैरह ले सकते हैं, ओमनाकोर्टिल, वाइसोलॉन, ये चीज़ों का आप सेवन कर सकते हैं। जो निमोसेट टैबलेट आती है वो आपने तीन टाइम लेनी है, लैरिगो टैबलेट आपने सुबह शाम लेनी है और रेंटेडिक या फिर ओमनाकोर्टिल वगैरह भी आपने सुबह शाम लेनी है। वो निमोसेट आपने सिर्फ तीन टाइम इसलिए लेनी है क्योंकि कभी-कभी क्या होता है किसी को बुखार चढ़ता है उतरते छः घंटे में आपको ये दवाइयों का सेवन वैसे कर सकते हैं। वो एक बार अपने डॉक्टर से भी जानकारी आप इसके बारे में ले सकते हैं। तो तीन दिन तक आप इसको कंटिन्यू यूज़ करें। अगर आपको फिर भी आराम नहीं हो रहा है तो फिर मलेरिया टेस्ट वगैरह करवा सकते हैं, सीबीसी टेस्ट करवा सकते हैं, जिसमें आपको पता चल पाएगा कि एक्चुअली में प्रॉब्लम है क्या। तो ये था कुछ दोस्तों ठंड लगकर बुखार आने की कुछ सिम्टम्स या ट्रीटमेंट के बारे में। अगर आपको आराम हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपको आराम नहीं होता है तो एक बार डॉक्टर से पूरी जानकारी ज़रूर लीजिएगा। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और दोस्तों वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि उन लोगों को भी हेल्प हो पाए जो डॉक्टर की फीसेस वगैरह से ज़्यादा खर्चा नहीं कर पाते हैं। तो मिलते हैं अपने वीडियो के साथ। Okay bye, tata and thank you for watching.